Good morning friends, welcome to the YouTube channel advocate Amit Kumar Gupta. अपने Income-tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है DSG papers private limited versus assistant commissioner of income tax. ये केस 99 ITR tribunal page number 241 पे रिपोर्ट हुआ। मैटर Chandigarh ITAT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 29 जून 2022 को आया। फ्रेंड्स, इस केस के अंदर Cross Examination की इंपॉर्टेंस को बताया गया है और यह बताया गया है कि किसी भी असेसमेंट को करने के लिए Corroborative Evidence की कितनी वैल्यू होती है, ये इस केस का मेन क्रक्स है। केस के फैक्ट्स इस तरीके से हैं। इस केस में जो assessee है वो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, उसके यहाँ एक GST department की सर्च होती है और जो कंपनी का एक एक्स प्रेसिडेंट है उसके यहाँ भी सर्च होती है। ये सर्च GST से रिलेटेड है। जो एक्स प्रेसिडेंट है कंपनी का उसके यहाँ कुछ इनवाइसेस की कॉपी मिल जाती है जो कि उस कंपनी की इनवाइसेस होती हैं और वो एक्स प्रेसिडेंट जो है वो कंपनी की जॉब छोड़ चुका होता है। इस केस के अंदर जो assessee कंपनी है उसने एक अपने एक्स प्रेसिडेंट के अगेंस्ट एक कंप्लेंट भी दर्ज की हुई होती है, पुलिस स्टेशन के अंदर एक एफआईआर दर्ज की हुई होती है कि इसने कंपनी के कुछ डॉक्यूमेंट जो हैं वो इलीगल तरीके से अपने कब्जे में लिए हुए हैं, जिनका उनको ये आशंका है कि वो उनका गलत इस्तेमाल कर सकता है। जब GST department के ने assessee के यहाँ सर्च की और एक्स प्रेसिडेंट के यहाँ भी सर्च की assessee के, और उनको कुछ इनवाइसेस की कॉपी मिली जो कि कंपनी की इनवाइसेस थी, और जब ये सर्च की गई तो कुछ assessee के डीलर्स के यहाँ भी सर्च की गई जिन्होंने अपने बयान में ये कहा कि जो कंपनी है, assessee कंपनी है, उन्होंने कोई ऐसी sales भी की हुई हैं जो कि इनकी बुक्स में अकाउंटेड फॉर नहीं है। ये एक एलिगेशंस था। कुछ एक दो डीलर की ईमेल आईडी भी ट्रेस की गई जिनसे ये पता चला चल रहा था डिपार्टमेंट को कि कुछ अनअकाउंटेड sales जो हैं वो कंपनी ने की हुई हैं, लेकिन इनका कोई Corroborative Evidence नहीं था। बाद में GST department ने ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो Income-tax department को साझा की और Income-tax department ने इस इंफॉर्मेशन के आधार पर assessee को सेक्शन 148 का नोटिस इशू किया। जब ये सेक्शन 148 का नोटिस इशू किया गया तो असेसिंग ऑफिसर ने जितनी भी असेसिंग ऑफिसर ये sales एलेज कर रहा था कि भाई ये इतनी sales अन, इतनी sales अनअकाउंटेड फॉर है, तो उतनी sales पर नेट प्रॉफिट का रेशो लगा करके एडिशन कर दिया। ये एडिशन बहुत ज़्यादा नहीं था, अधिकतर हमने काफ़ी केसेस में देखा है कि सेक्शन 68 के अंदर ही एडिशन कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे बड़ा जस्टिफाइड सा एडिशन था जो कि नेट प्रॉफिट का रेशो लगा लगा करके कर दिया। असेसी सीआईटी अपील के पास गया, सीआईटी अपील ने उस जो प्रॉफिट रेशो था उसको भी कम कर दिया। जब ये सर्च की गई थी तो जो असेसी के डायरेक्टर था उसकी स्टेटमेंट ली गई थी। असेसी के डायरेक्टर ने भी ये माना था कि कुछ अनअकाउंटेड sales हैं, बाद में वो डायरेक्टर ने अपनी स्टेटमेंट को रिट्रैक्ट कर लिया था। लेकिन असेसी जो है, जो ये नेट प्रॉफिट रेशो की जो एडिशन की गई थी सेल के ऊपर, उससे भी नाखुश था और इसके लिए वो Chandigarh ITAT के अंदर अपील में था। Chandigarh ITAT ने यह कहा कि असेसी ने असेसमेंट के दौरान Cross Examination को मांगा, जो कि उसको Cross Examination नहीं दिया गया। असेसी ने एफआईआर दर्ज की, जो कि GST department ने जो सर्च की थी उससे पहले की एफआईआर है, तो असेसी की ये भी नहीं कहा जा सकता कि आफ्टर थॉट है। डायरेक्टर की जिस स्टेटमेंट पे आप रिलाई कर रहे हैं वो अपनी स्टेटमेंट को रिट्रैक्ट कर चुका है। जो थर्ड पार्टीज ने असेसी के बारे में बयानबाजी की है उसके लिए आपने उसको Cross Examination नहीं दिया है। तो Cross Examination के अभाव के अंदर और Corroborative Evidence ना होने के केस के अंदर आप असेसी की असेसमेंट जो है वो नहीं कर सकते, एडिशन नहीं कर सकते, खाली थर्ड पार्टी के बयान पर और बिना किसी Corroborative Evidence के आप असेसी की असेसमेंट नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, इस केस से जो मेन बात निकल के आती है वो ये निकल के आती है कि यदि सर्च के दौरान यदि कोई स्टेटमेंट दे दी दी भी गई है तो असेसी के पास पूरा अधिकार है कि उसको रिट्रैक्ट करने का, लेकिन वो स्टेटमेंट टाइमली रिट्रैक्ट की जानी चाहिए और जो रिट्रैक्शन आप करते हैं उसको हायर ऑफिशियल्स को आपको जमा करनी चाहिए। दूसरी बात, असेसमेंट के दौरान जो है आप Cross Examination के अधिकार को जरूर मांगें, क्योंकि बाद में ये प्रश्न उठ सकता है कि एसएससी ने Cross Examination को नहीं मांगा तो इससे लिटिगेशन और ज्यादा लंबी खिंच सकती है। तो यदि एसएससी ने बार बार अपने Cross Examination के राइट को मांगा है तो वो अपने मैटर को निकाल सकता है। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है DSG papers private limited versus assistant commissioner of income tax. Thank you friends.